हमारे आयुर्वेद में ऐसे ऐसे चीज़ों का उल्लेख किया जाता है जिसके साइड इफ़ेक्ट्स आपको नहीं मिलते हैं, लेकिन अगर फ़ायदों की बात की जाए तो फ़ायदे इतने अनेक होते हैं और कई बार एक ही चीज़ का इस्तेमाल कई सारे रोगों में किया जाता है। तो आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। जिन कपल्स को काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही है baby कंसीव होने में, उनके लिए ये वीडियो रामबाण साबित हो सकती है, क्योंकि बहुत सारे कपल्स ने इसका फ़ायदा उठाया है और एक ही महीने के अंदर गर्भधारण संभव किया है। तो ये जो औषधि है, ये जो उपाय है, ये पति और पत्नी दोनों ले सकते हैं, लेकिन इसको कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे इसको यूज़ करना है, इस विधि को जानने के लिए ये पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world पे स्वागत है। तो ये औषधि का नाम होता है अश्वगंधा। ये अश्वगंधा बहुत सारे रोगों में इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर कंसीव करने की बात की जाए तो आपको एक महीने लगातार इसका सेवन करना है, लेकिन सिर्फ एक बार। उसका इस्तेमाल करने का विधि क्या होना चाहिए, तो अश्वगंधा अश्वगंधा के पाउडर अवेलेबल होते हैं, आपको मार्केट में कहीं पर भी अवेलेबल होंगे। अगर आप औषधीय दुकान में भी जाते हैं जहाँ पर आपको आयुर्वेदिक दवाइयाँ मिलती हैं, वहाँ पर भी आपको अश्वगंधा आराम से अवेलेबल होगा। तो उसका इस्तेमाल करने की विधि क्या होती है कि अगर आप इसे दूध में मिलाकर पीना चाहें, जिस तरह से आप अगर रात के लिए दूध अपना प्रिपेयर करते हैं तो वहाँ पर आप जितना भी दूध लेना चाहें, एक कप या फिर एक गिलास जितना आप पी सकते हैं उतना आपको मिल्क को लेना है। उसको अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए। गर्म करने के बाद आपको एक चम्मच अश्वगंधा को वहाँ पर ज़रूर ऐड करना है। साथ ही साथ आपको एक चम्मच हल्दी का भी उसमें डालना है। अगर आपको उसका टेस्ट उतना पसंद नहीं आता है तो आप टेस्ट इन्हेंस करने के लिए उसमें थोड़ी सी शहद की भी मात्रा आप डाल सकते हैं, क्योंकि शहद भी आपके शरीर के लिए अच्छा होता है। और उसको अच्छी तरह से मिलाने के बाद अगर आप उसे छानना चाहते हैं तो छान कर उस पूरे दूध को आपको ज़रूर पीना है, चाहे पति हो या फिर पत्नी हो। अगर आपको ये मेथड काम नहीं कर रहा है, अगर आप दूध पीना उतना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, ऐसे दूध पीना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है क्योंकि दूध में ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स आपको मिलते हैं। लेकिन अगर आप और ऑप्शंस की तलाश कर रहे हैं तो आपको शाम की जो आप चाय पीते हैं तो आपको शाम की चाय को स्किप करके बल्कि अश्वगंधा का टी ज़रूर लेना चाहिए। उसको बनाने की विधि ये होती है कि जितने भी आप जैसे एक कप या एक गिलास जो भी आप पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पानी को आपको बॉईल करने के लिए छोड़ना है और जब वो थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए, ल्यूक वार्म हो जाए, उसमें आपको अश्वगंधा का पाउडर मिलाना है और साथ ही साथ एक चुटकी हल्दी मिलानी है। मतलब जो चीज़ आप दूध के साथ कर रहे थे वही सेम चीज़ आपको पानी के साथ करना है और उसे छान कर आप आराम से उसे सिप सिप करके पी सकते हैं।
ये लगातार एक महीने तक पति और पत्नी दोनों करके देखिए, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा फ़ायदा महसूस होगा। और आपकी अगर अंडे की क्वालिटी अच्छी नहीं बन रही है या फिर जो male के सेल्स हैं उनकी गुणवत्ता अच्छी नहीं है, उन दोनों केसेस में आपको ये जितने भी आपके रिप्रोडक्टिव इश्यूज़ हैं उनको सॉल्व करने का काम करती है ये अश्वगंधा। तो ये अश्वगंधा की मैजिक को ज़रूर ट्राई करिए। भगवान करे कि आपके घर में जल्दी से जल्दी किलकारियाँ गूंजे। मेरी बस यही दुआ है कि जिन भी लोगों ने अभी तक इस video को देखा है और साथ ही साथ वो फॉलो भी करने वाले हैं, तो भगवान करे कि उनका जल्दी से जल्दी कंसीव हो जाए। बाकी अगर जो भी अगर आपको मन में कंफ्यूजन लगता है तो बेझिझक होके आप इनफर्टिलिटी के डॉक्टर से मिलिए, उनसे सारी राय सलाह लीजिए और अपनी जो भी क्वेरीज हैं, अपनी जो भी आप उनसे मदद चाहते हैं, आप उनसे खुलकर अपनी सारी बात करें। Thank you so much for watching Twins My World. मुझे आशा है आप मेरे इस video को ज़रूर शेयर करेंगे। Video को शेयर नहीं कर सकते हैं तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर शेयर करें और सब्सक्राइब का बटन भी ज़रूर दबा दें। Thank you so much for watching.